C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है ये कारेक्रम यादें बापु गांधी की लोगों का मकान साथ, लोगों का प्रखाना साथ, लोगों का बेशने का सुने का सब साथ, कलिया साथ, और ऐसे लोगों का दिल भी साथ है ये सुने, उस्ताद अमजद अली खांकू प्राँ का अमजद ट्रस्तुत है कि समतने हैं कि इसके सुरहelle नीशा सा नीशा नीदानी दरे मगमरे गारे शाने दलिधाना किrim डादा डादा गारा दा गादा गाका साराइब भूकלא तो यानि यह एक आदमा है शब्दों की हाँ अच्छों यह आपने सुना इसको कहा जाता है राम धुन तो हमारे जो राश्ट पिता थे, कौन थे? महत्मा गांदी जी तो उनके साथ इसका बड़ा भारी अस्वेशन है और उनको बहुत पसंद था यह मेरे खाल से सबसे मशूर गाना या भजन या सौंग इससे मशूर कोई चीज नहीं दुस्तार में अब यह इंटरनेशनल ख्याती इसको प्राप्ध हो चुकी है कि अब जो हमारे बहार के बीट ग्रूप जो भी है पॉप सिंगर्स जो भी है वो भी इसको गाते हैं लेकिन उनका प्रननसेशन बदल जाता है लेकिन बहुत अच्छी बात है कि वो नकल करते हैं राम धुन महत्मा गांदी जी को बहुत पसंद था यह और यह आप सबको पता होना चाहिए यादें बापु गांधी की अब प्रस्तुत है एक जलक हामिद उला अफसर के जीवन के कुछ यादकार पलों की वो पल जो उन्होंने गांधी जी के साथ बिताए सन 1921 का जिक्र है मैं L.L.B. का तालिब इल्म था गांधी जी मेरट में तश्रीफ लाए मुझे उनसे मिलने का बड़ा शौक था आखिर मेरी आर्जू बराई और मुझे उनकी खिदमत में हाजर होने का मौका मिल गया हमारी खुश नसीबी आप में रठाए बातें करते करते गांधी जी ने मेरी अचकन की तरफ इशारा करके फरमाया ये अचकन देशे क्यों नहीं पहनते मैंने अर्ज किया तीन चार देशी चीजें मुस्तकिल तौर पर इस्तिमाल करता हूं देशी आम खाता हूं देशी पान खाता हूं देशी आलू खाता हूं और देशी शक्कर इस्तिमाल करता हूं क्या ये काफी नहीं? गांधी जी ने बड़े जोर से कहकाह लगाया और फरमाया अच्छा अच्छा तब तो आपके लिए देशी खपड़ा पहनना और भी आशान है एक ही देशी चीज़ का तो इजाफा होगा उसके बाद मतादिद बार कई कई बरस के वकफे से मुझे गांधी जी के खित्मत में हाजिर होने का मौका मिला मगर हैरत है कि हर मरतबा मुझे देखते ही उन्हें मेरी चार देशी चीज़ों में अपनी उसी पांचवी चीज़ का ख्याल आ जाता 1945 का जमाना था गांधी जी मसूरी पहाड़ पर बिडला हाउस में ठहरे हुए थे मैं भी उसी साल मसूरी गया हुआ था और गांधी जी के खित्मत में कभी कभी हाजिर होता रहता था मसूरी में उन दिनों बहुत से लगदाखी मस्दूर आए हुए थे बेचारे बहुत गरीब थे एक फटे हुए जांगिये और पेवंद लगे हुए शलूके के सिवा उनके बदन पर कुछ ना होता था रात के वक्ते टाट के बूरे में लिपड़ जाते थे यही टाट का बूरा उनका लिहाफ था और यही उनका गत्ता उन्हें इस हालत में देखकर गांधी जी को बड़ा तरसाया और उन्होंने उनकी इमदाद के लिए मुख्तलिफ तजवीजों पर गोर करना शुरू किया इस सिलसले में गांधी जी ने एक ऐसी इमारत की तामीर की तहरीक भी शुरू की जहां पर ये बेचारे पहाड़ी मजदूर ठहर सके और उनसे उसका किराया ना लिया जाए शायद उस इमारत के लिए डेर लाख रुपए के वादे भी हो गए थे एक दिन ये जिक्र चला कि उस इमारत का नाम क्या रखा जाए देखो हामिद जब ये इमारत बन जाएगी तब इन बेचारे गरीब पहाड़ी मजदूरों के यहां ठहरने की जगा तो हो ही जाएगी जी बापू देखो इस बात का पूरा खयाल रखा जाना चाहिए कि उनसे किराया ना लिया जाए अच्छा अब शोचो इस इमारत का नाम क्या रखा जाए कुछ खास होना चाहिए मजदूर रहेंगे उसमें मेहनत करने वाले बापू धर्म का काम है ये तो वै क्यो ना इसका नाम धर्मशाला रखा जाए धर्मशाला हाँ ठीक है धर्मशाला आखिर फैसला हुआ कि उसे धर्मशाला कहा जाए मैंने अर्ज किया अब उस इमारत का नाम आप गरीब खाना क्यों नहीं रखते एक और सहाब वहाँ बैठे हुए थे बोले भाई गरीब खाना तो अपने घर को ही कहते है मैंने कहा जी हाँ कहते तो हैं लेकिन अपने घर को गरीब खाना महज इनकिसारी की वजह से कहते हैं खुद को गरीब फर्ज कर लेते हैं और अपने घर को गरीब खाना करार देते हैं वरना गरीब खाने के मानी गरीब के घर के सिवा और कुछ नहीं गांधी जी को ये नाम पसंद आया एक दफ़ा एक नौजवान आश्रम में रहने के लिए आए ये बीए पास कर चुके थे दस्तूर के मताबिक गांधी जी ने उनके सुपुर्द ये काम किया कि तीन महीने तक वो आश्रम में रोजाना जाडू दिया करे गांधी जी जूट बरदाष्ट नहीं कर सकते थे आश्रम में नेक चलनी और सच्चाई के कवाईद बड़ सक्त थे उस नौजवान को बच्चों से बड़ा उन्स था और बच्चे भी उससे बहुत मानूस थे एक दिन आश्रम की एक आठ साला लड़की उस नौजवान से एक लीमू छीनना चाहती थी ये लो, ये लो, ये लो, आरे लो मुझे भी लीमू दो ना, मुझे भी चाहिए वो उस लड़की के साथ खिलने लगा ये लो, खिलते खिलते उसे थका दिया लेकिन लीमू नहीं दिया लड़की तंग आकर रो पड़े असल में ये लीमू आश्रम के एक मरीज के वास्ते था उस लड़की को कैसे दे दिया जाता जब लड़की रोने लगी तो उस नौचवान की कुछ समझ में ना आया कि अब क्या करें आफिर उसे एक तरकीब सुझी ये, ये गया ये मैंने फेका नदी में और लीमू गया साबर मती में गया? हाँ, वो गया अरे, रो मत मैं लीमू को नदी से निकाल ला आरे, नहीं किनारे परी तो होगा न नहीं बेटा, लीमू नदी में डूब गया है अब तुम उसे निकाल नहीं पाओगी गया? हाँ, गया लीमू मगर असल में ऐसा नहीं था उस नौजवान ने लीमू को अपनी जेब में रख लिया था बाद आई गई हुई दोनों बाते करते हुए आगे बढ़े इत्फाक ऐसा हुआ कि मरीज के कमरे की तरफ जाते हुए मेरा रुमाल किस जेब में है? उस नौजवान ने अपनी जेब से रुमाल जो निकाला तो उसके साथ लीमू भी जेब से निकल कर जमीन पर गिर पड़ा लीमू? यह लीमू तो आपके पास ही है अरे वो आश्रम में रहकर जूट बोला आपने मैं ये बात बापो को जरूर बताऊंगे अरे नहीं नहीं बापो? ये कहकर वो भागी और सीधी गांधी जी के खिदमत में पहुँची और उनसे कह दिया उन्होंने जूट बोला आश्रम में रहकर जूट बोला हम मालूम करेंगे कि क्या बात है और उन्होंने क्यों जूट बोला ठीक है बापो शाम को दुआ के बाद गांधी जी ने उस नौजवान को बुलाया और उससे पूछा अच्छा बताऊं क्या बात थी? बापो बापो ये सब बस एक मजाग था देखो आइंदा से इस बात का खयाल रखो कि बच्चों से मजाग में भी जूट न बोलो जी बापो मैं समझ गया मैं खयाल रखूंगा कोई आँखों से तो सुनता निए आँखों से देखता है कानों से सुनता है इसलिए आँखों को तो सच्मुस बंद करना चाहिए और कानों को खुले रखना चाहिए अडब रखकर बेश चाहिए तो बड़ा अच्छा लगता है और इसा सुन्दर लगता है कि आदमी का जी चाहता है कि जो अपनी दिलों की बात है वो सुनाए यादें बापू गांधी की अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम विशेश आभार उस्ताद अमजद अली खां लेखक हामिदुला अफसर कलाकार परवेज गोहर शालिनी सिंग वैभव शिरिवास्तव और किशोर साही जाने धुन्यांकन बटिलेंग लिंडो और शानु मुक्सीम निर्माण निर्देशन वा ध्वनी संपादन वंदिना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नईदिल्ली भारत